दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे टाटा ग्रुप का एक शानदार कंपनी के बारे में, जो कि फैशन सेगमेंट में काम कर रहा है, फैशन सेगमेंट में फोकस्ड है और अपना खुद का इन हाउस बिल्ड 25 ब्रांड के साथ वो काम कर रहा है, जिसका नाम है ट्रेंट, करेक्ट, ट्रेंट लिमिटेड। और यहाँ पे काफ़ी कन्फ्यूजन क्रिएट हुआ है इन्वेस्टर के बीच में, जितना कि आप लोग को पता भी है। तो यहाँ पे जितना, अ, जो हायर प्राइस में लोग सोचते हैं कि यार इसमें लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, लोअर प्राइस में भी सेम सिचुएशन पैदा होता है। तो हम लोग यहाँ पे कंटिन्यूसली जैसे काम करते हैं, कन्फ्यूजन क्लियर करते हैं और कितना ज़्यादा हम लोग इसमें का हम लोग इन्वेस्टमेंट में कितना ज़्यादा अच्छे से डिस्कशन कर सकते हैं, वो उसके ऊपर भी हम लोग बात करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। मैं यहाँ पे एनुअल रिपोर्ट में कुछ एक्स्ट्रा निकाल के भी बात करूँगा और यहाँ पे हम लोग फंडामेंटल भी एनालिसिस करेंगे, टेक्निकल पे भी देखेंगे कि ये वाला जो प्राइस लेवल है यहाँ से क्या आगे हो सकता है, क्या ये मिड टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए सही है, वो भी डिस्कस करेंगे। तो आखिर तक वीडियो को जरूर देखिएगा सो that आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन सही से मिल सके। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ आज ट्रेंट लिमिटेड के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग एक्सट्रैक्ट जो होता है एनुअल डे एनुअल रिपोर्ट का, सॉरी, तो वहाँ से कुछ एक्सट्रैक्ट करने के लिए कोशिश करें कुछ डेटा। जैसे कि आप लोग को दिखेगा 45 डेज में एक नया स्टोर बैठ रहा है, ये एक बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे एक अपना अपना प्रेजेंटेशन का अपना अपना तरीका है। ये यहाँ पे जितना स्टोर बैठा हुआ है, नंबर ऑफ डेज इसका अ, मतलब रजिस्टर होने का, तो डिवाइड करने से 45 डेज निकलता है। तो ये लिख दिया है कि 45 डेज में एक नया स्टोर बैठता है, ठीक है। एक प्रेजेंटेशन का अच्छा तरीका है, ठीक है। और उसके बाद मैं आपको लेना चाहूँगा कि पेज नंबर 25 में, करेक्ट, पेज नंबर 25 में अगर यहाँ पे, अ, मैं डाटा एंट्री करता हूँ और यह कर दिया मैं 25 नंबर पेज में, तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा टोटल 49 स्टोर्स अब तक बैठ चुका है, करेक्ट। और जै-, जैसे मैं बात किया यहाँ पे 11 नया स्टोर एफ वाई ट्वेंटी में ये वाला जो ओपन हुआ है, रीओपन हुआ है, करेक्ट। और यहाँ पे 49 स्टोर यहाँ पे टोटल कैलकुलेट करके अगर देखा जाए तो बहुत बड़ा बड़ा सिटी में इसका प्रेजेंस है। जि-, और जितना टायर 2 सिटीज़ में भी धीरे धीरे करके ये लोग एंट्री कर रहा है। ऑलरेडी फैशन से लेकर अभी सीधा वो ग्रोसरी मार्केट और आप लोग का सब्जी या फल की मार्केट में, ये जैसे आप लोग देख सकते हो कि, अ, टाटा क्लिया हो गया, कि फावास्टा हो गया, स्का-, स्काई हो गया, धीरे धीरे टायर 2 में बहुत ज़्यादा एक्सपांड करने के लिए इनके पास अपॉर्चुनिटी है। तो बहुत आगे का अगर राह देखोगे कोई दिक्कत की बात नहीं है इसमें, करेक्ट। और यहाँ पे जैसे कि 71 नंबर पेज में आपको लेना चाहूँगा, तो ये मैं कर रहा हूँ 71 नंबर पेज। तो यहाँ पे बॉस मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा एक बार लाइक कर लेना चाहिए, क्योंकि आप लोग को एनुअल रिपोर्ट से एक्स्ट्रा निकाल के दिखाना काफ़ी मुश्किल की बात होती है। आप लोग का लाइक बहुत हौसला बढ़ाता है, तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोग को यहाँ पे वो मेरे को मदद करेंगे, करेक्ट। तो वापस आते हैं हम लोग। तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा ये इतना सारा ब्रांड इसका आसके उसके साथ टाइप्ड है, मतलब ये मेन ब्रांड की मैं बात कर रहा हूँ। जैसे हो गया वेस्ट साइड हो गया, जूडियो हो गया, स्टार हो गया, जारा हो गया, या बुकर हो गया, लैंडमार्क हो गया, जैसे कि जो बुक्स बुक्स के ऊपर काम करता है वो, या मासिमो ड्यूटी हो गया, या उत्साह हो गया। उसके बाद आप लोग यहाँ पे एक एक करके पूरा तीन सौ, तीन सौ तेरह पेज का है और यहाँ पे सब कुछ आप लोग को दिखेगा कितना सारा ब्रांड इन लोग के साथ जुड़ा हुआ है। और इनका अगर एक एक करके आप लोग देखते जाओगे तो ख़त्म ही नहीं होगा और बहुत अच्छा से प्रेजेंट किया गया है इस एनुअल रिपोर्ट में बहुत कुछ चीज़, करेक्ट। और यहाँ पे मैं नेक्स्ट लेना चाहूँगा आपको 81 नंबर पेज में, तो यहाँ पे आप लोग को और एक चीज़ दिख जाएगा जो कि सेल्स पर स्क्वायर फीट, हर स्क्वायर फीट में कितना सेल्स होता है ये यहाँ पे दर्शाता है। तो 2016 में मैं इसको थोड़ा सा इम्प्रूव ये जूम कर देता हूँ, तो यहाँ पे 2016 में पर स्क्वायर फीट में जो 9411 रुपये कमाता थी कंपनी, ट्रेंट के मैं बात कर रहा हूँ, चाहे वो वेबसाइट हो सकता है, लैंडमार्क हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। अभी 2019 में आप लोग को दिखेगा कि ten thousand four hundred sixty two rupees कमा रहा है, करेक्ट, दस हज़ार चार सौ बासठ रुपये एक स्क्वायर फीट में कमाता है। अगर 2020 के ऊपर बात किया जाए, 2020 से फिनेंशियल ईयर के ऊपर बात किया जाए तो दस हज़ार तीन सौ तिरानवे के हिसाब से कमा रहा है। घटा हुआ है लेकिन उतना ज़्यादा भी घटा नहीं हुआ है। लगभग 2018 और 2020 का आप मतलब लगभग सेम लेवल में आप लोग बोल सकते हो, या तीनों भी आप लोग सेम लेवल पे बोल सकते हो। तो यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेशन चल रहा है, एक नॉर्मल फेज में आ चुका है, लेकिन जिस हिसाब से इसका जो ऑनलाइन प्रेजेंस धीरे धीरे करके बढ़ रहा है, ऑनलाइन काम करना शुरू किया है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इजाफा आने के लिए कोशिश कर सकता है। और यहाँ पे वेबसाइट का जो खाली वेबसाइट का ऊपर अगर बात किया जाए, फैशन सेगमेंट में काम कर रहा है, तो यहाँ पे न्यू स्टोर्स कितना खुला हुआ है आप लोग देख सकते हो। और सबसे हाईएस्ट खुला है 2019 में, दैट इज 27। और क्यूमुलेटिवली बात किया जाए, अगर सबको ऐड कर दोगे तो 165 तक पहुँच चुका है ये, करेक्ट, जो कि एक आप लोग बोल सकते हो कि एक बहुत अच्छी पकड़ धीरे धीरे बढ़ा रहा है टायर 1 टायर 2 सिटीज़ में, करेक्ट। और यहाँ पे मैं नेक्स्ट पेज आपको लेना चाहूँगा, दैट इज़ 85। यहाँ पे आपको ग्रॉस मार्जिन थोड़ा घटता हुआ नजर आएगा, ईबिटा भी घटता हुआ नजर आएगा, लेकिन ईबिट उतना ज़्यादा घटा हुआ नहीं है, सेम 9% में 3 साल में ऑपरेट कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। उस हिसाब से हम लोग फिनेंशियली भी एक अच्छा ग्रोथ देख सकते हैं इस ट्रेंट लिमिटेड के ऊपर। तो मैं आपको लेके चलता हूँ स्क्रीनर पे। स्क्रीनर में हम लोगों को बहुत बहुत कुछ जानने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे twenty two thousand seven hundred eighty five crore का कंपनी है, एक लार्ज कैप कंपनी है, जस्ट लार्ज कैप कंपनी है। उसके सामने सिर्फ और सिर्फ 300 करोड़ का डेट है, करेक्ट। और यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है 0.13, जो कि बहुत फेवरेबल है अगर डेट के हिसाब से बात किया जाए। अगर डेट बहुत कम है तो हम लोग एक बार रिटर्न ऑन इक्विटी आराम से देख सकते हैं, दैट इज 4.67।
रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत ख़राब दिखेगा, मतलब उतना, उतना अच्छा आप लोग को नहीं दिखेगा रिटर्न ऑन इक्विटी, लेकिन आर ओ सी आप लोग को थोड़ा सा ढंग का दिखेगा, दैट इज़ 16.9% का, राइट। तो उस sixteen percent point nine percent के हिसाब से आप लोग आर ओ सी अगर वो कंटिन्यूसली थोड़ा थोड़ा करके बढ़ता है, अगर पीयर्स में आप लोग जाके देखोगे तो 11.17 will be the last 5 साल का जो R O C on an average जो देख, दिखा रहा है उससे ऊपर है, ठीक है। तो हम लोग का जो परफॉर्मेंस है आर ओ सी का, अगर आर ओ सी का चार्ट करके देखोगे तो जो, अ, आप लोग का एवरेज से थोड़ा ज़्यादा ये अभी परफॉर्म कर रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और टाटा ग्रुप का कंपनी में आप लोगों को पता है कि प्रमोटर होल्डिंग उतना खास नहीं रहता है, जो कि 37% है। अगर इन्वेस्टर्स में जाके आप लोग पूरा चेक करते हो तो यहाँ पे पब्लिक का अगर क्लिक करते हो, पब्लिक के पास क्योंकि 25% के आसपास का है, एक मेजर स्टेक होल्डिंग है, तो यहाँ पे 2% ढाई और यहाँ पे ढाई परसेंट के आसपास का यहाँ पे डिराइव ट्रेडिंग एंड रिसोर्ट्स का दिखेगा या प्राजिम ट्रेडिंग का दिखेगा, बट बाकी का कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं मिल पाएगा। इसको इन्फॉर्मेशन जानने के लिए हम लोग को एक बार वो एनुअल रिपोर्ट में जाके देखना होगा। तो एनुअल रिपोर्ट में ऑलरेडी पूरा है, अगर आप लोग चाहते हो तो एनुअल, एनुअल रिपोर्ट डाउनलोड करके देख सकते हो, करेक्ट। और यहाँ पे मैं बात करूँगा बाकी फ्री कैश फ्लो की, तो फ्री कैश फ्लो उतना ज़्यादा नहीं है, बट सिर्फ पॉजिटिव दिखेगा, ये एक अच्छी बात है, फ्री कैश फ्लो जनरेट हो रहा है कंपनी में। और लास्ट 5 साल का फ्री कैश फ्लो वो भी पॉजिटिव दिखेगा, लेकिन वही 2 डिजिट नंबर में दिखेगा। और प्रॉफिट लॉस की बात किया जाए, अगर आप नेट प्रॉफिट के देखा जाए तो यहाँ पे 3 साल लॉस करने के बाद उसके बाद कोई लॉस यहाँ पे दर्ज होता हुआ नज़र नहीं आएगा, बस स्टिल पाँच लास्ट पाँच से छः साल में यहाँ पे कंटिन्यूसली इंप्रूव होता हुआ नज़र आएगा, जो कि एक बहुत अच्छी बात है ट्रेंट लिमिटेड के लिए। और यहाँ पे आप लोगों को उस हिसाब से देखा जाए तो लास्ट 5 साल को अगर आप लोग करते हो, अ, कंटिन्यूसली कैप्चर, तो उस हिसाब से आप लोग को एक अच्छा खासा रिजल्ट मिल पाएगा, करेक्ट। और यहाँ पे मैं बात करूँगा जो कि हम लोग का Technical Analysis, टेक्निकल में हम लोग आ चुके हैं, तो 5 8 13 के हिसाब से एक छोटा सा उछाल दिखाने के लिए यहाँ पे रेडी हो रहा है। तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म में एक उछाल दिखा सकता है। इसका कंफर्मेशन कैसे हुआ मैं आपको आगे बताता रहूँगा। 1 वीक के हिसाब से आप लोग को एक डाउन मूव देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पे एक क्रॉसओवर करने, करने के लिए कोशिश भी कर रहा है, करेक्ट। और 1 मंथ के हिसाब से भी देखा जाए तो यहाँ पे भी डाउन, डाउन मूव का एक संकेत देखने के लिए मिलेगा। बहुत अच्छा खासा यहाँ पे इंप्रूव हुआ था, फिर यहाँ पे एक रुकावट आके यहाँ पे डाउन मूव देखने के लिए मिल रहा है, करेक्ट। और यहाँ पे अगर मैं मल्टीबैगर पैटर्न की बात करूँ, यहाँ पे रिवर्स ट्रायंगल जो बना था 2009 में, उसके बाद नो डाउट ये बहुत अच्छा खासा मल्टीबैगर बना है, मोर देन 10 टाइम्स ये रिटर्न ऑलरेडी दे चुका है। और यहाँ पे जितना दूर भागा हुआ है, जिस हिसाब से इसका स्लोप है, आगे भी इसका स्लोप उसी हिसाब से कंटिन्यू करेगा, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। और यहाँ पे काफ़ी हम लोग इसका जो फंडामेंटल देखें काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, और इस टाइप का सिचुएशन में, कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में ये सस्टेन किया, किया हुआ है, जो कि बहुत, बहुत अच्छी बात है, करेक्ट। और यहाँ पे मैं बात करूँगा ट्रेंड के बाद, जो हम लोग का सबसे रिलायबल पैटर्न होता है Technical Analysis का, that is candlestick pattern. तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि 588 ये वाला जो लेवल है इसको एक बार टच कर सकता है, करेक्ट। और यहाँ पे जो गैप अप ओपनिंग हुआ था, यहाँ पे आप, अगर आप लोग देखोगे तो ये वाला गैप अप को तो कभी ना कभी भरने के लिए ज़रूर आएगा। तो यहाँ पे नीचे की तरफ एक बार 470 का लेवल यहाँ पे देखने के लिए मिल सकता है। तो 470 will be the right price to enter. यहाँ पे अभी कोई जल्दीबाजी करना मेरे हिसाब से सही नहीं रहेगा। तो 473 से यहाँ पे आप लोग एक बार एंट्री ले सकते हो ट्रेड पे, करेक्ट। और यहाँ पे मैं अगर डाइवर्जेंस की बात करूँ तो यहाँ पे बहुत अच्छा खासा डाइवर्जेंस बना हुआ है, मैं आपको दिखाना भी चाहूँगा उसमें। तो यहाँ पे बना हुआ है एक lower sorry higher low, correct. और यहाँ पे आप लोग को दिखेगा एक लोअर लो, जो कि एक अच्छा खासा शॉर्ट टर्म बुलिश डाइवर्जेंस है। यहाँ पे ये बुलिश डाइवर्जेंस थोड़ा सा इसका प्राइस को ऊपर लेने के लिए काफ़ी मदद करेगा। उस प्राइस का अगर आप लोग का पास पोजीशन है तो वहाँ से आप लोग निकल सकते हो और आगे का जो प्राइस मैं आपको बताया 470 के आसपास उसको भी वेट कर सकते हो, करेक्ट। तो ये था। और आपको अगर निफ्टी के साथ कोरिलेशन की बात करूँ, उतना ज़्यादा कोरिलेशन कोफिशिएंट का 0.3 निकल के आता है, तो उतना ज़्यादा कोरिलेशन नहीं है निफ्टी के साथ। तो कभी भी इसको एनालिसिस करना स्टैंडअलोन बेसिस में ही करना, उसके ऊपर ज़्यादा कुछ कोशिश ज़्यादा मतलब उसी हिसाब से आप लोग निफ्टी के साथ कोई भी कंपेयर मत करना। तो इसको अगर देख के अगर बात किया जाए तो ओवरऑल अगर मैं इसको समराइज करूँ तो ट्रेंट बहुत अच्छी कंपनी है, लेकिन एंट्री पॉइंट ये बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग का अगर इन्वेस्टमेंट में रिटर्न चाहिए, अगर निकालना चाहिए तो आप लोग ये वाला जो प्राइस है थोड़ा सा उछाल दिखा सकता है, वो इसमें निकल जाना ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये वाला आप लोग को वीडियो कैसा लगा मेरे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कर देना बॉस, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सो that आपको ऐसे प्रॉपर इन्फॉर्मेशन बहुत सारा स्टॉक के ऊपर एट ए टाइम एक ही प्लेटफॉर्म में सही से मिल सके। Thank you, thank you.